Hello everyone, welcome to viral education class nine and ten Sanskrit. तो इस वीडियो में class 9 sanskrit के चैप्टर नंबर सेकेंड स्वर्णकाकः को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पुराने समय में किसी गांव में एक निर्धन वृद्ध स्त्री रहा करती थी। उसकी एक विनम्र और सुंदर पुत्री थी। एक दिन माता ने थाली में चावल रखकर पुत्री को आदेश दिया कि पुत्री सूर्य की धूप में रखे चावल की पक्षी से रक्षा करना। कुछ समय बाद एक विचित्र कौवा उड़कर उसके समीप आया। उस कौवे के पास सोने के पंख थे तथा चांदी की चोंच थी। वह ऐसा सोने की पंख तथा चांदी की चोंच वाले कौवे को पहले कभी नहीं देखा था। उसे चावल खाते हुए तथा हंसते हुए देखकर लड़की रोने लगी। उसको हटाती हुई लड़की ने प्रार्थना की, तुम चावल को मत खाओ, मेरी माता अत्यंत निर्धन है। सोने के पंख वाले कौवे ने कहा, तुम दुखी मत हो, तुम कल सूर्य उगने से पहले गांव से बाहर पीपल के वृक्ष के पीछे आ जाना, मैं तुम्हें चावल का मूल्य दे दूंगा। उसके बाद लड़की खुश हो गई और रात में उसे नींद भी नहीं आई। अगले दिन सूर्य उगने से पहले ही लड़की वहाँ पे चली गई थी। वहाँ वृक्ष के ऊपर देखकर वह आश्चर्य से चकित हो गई, क्योंकि वहाँ एक सोने का महल था। जब कौवा सोकर उठा तब उसने सोने की खिड़की में से बालिका को अत्यंत हर्षपूर्वक कहा, ओ तुम आ गई, ठहरो, मैं तुम्हारे लिए सीढ़ियाँ उतारती हूँ। तो फिर कौवा फिर पूछता है कि तुम किस सीढ़ी पे चढ़ना चाहती हो, सोने की, चांदी की या तांबे की? तो लड़की बोलती है कि मैं एक निर्धन हूँ, तांबे की सीढ़ी से ही मैं आ जाऊंगी। लेकिन कौवा ने सोने की सीढ़ी ही उसे दिया। तो उस सोने की सीढ़ी से वह उस महल में पहुंच गई। बहुत काल तक महल में सजी अनोखी वस्तु को देखकर बालिका हैरान हो गई। उसको थका हुआ देखकर कौवा बोला, पहले तुम थोड़ा सुबह वाला नाश्ता कर लो। फिर उसके बाद कौवा पूछता है कि तुम भोजन किस थाली में करोगी, सोने की, चांदी की या तांबे की? तो बालिका ने कहा, मैं निर्धन हूँ, इसलिए तांबे की थाली में ही खा लूंगी। लेकिन तब वह बालिका आश्चर्य से चकित हो गई जब सोने के कौवे ने उसे सोने की थाली में भोजन परोसा। बालिका ने आज तक ऐसा स्वादिष्ट भोजन नहीं खाया था। कौवा बोला, हे बालिके, तुम हमेशा यहीं पर रहो, परंतु घर पर तुम्हारी माता अकेली है, अतः तुम शीघ्र ही अपने घर चले जाओ। ऐसा कहकर कौवे ने कमरे के अंदर से तीन संदूक निकालकर उस लड़की को कहा, बालिका तुम स्वेच्छा से कोई एक संदूक ले लो। बालिका ने उन सब में से छोटी संदूक को लेते हुए कहा, मेरी चावलों का इतना ही मूल्य था। घर पर आकर जब उसने उस संदूक को खोला तो उसमें बहुत सारे बहुमूल्य हीरे थे। तो वह इसे देखकर अत्यंत प्रसन्न हुई और वह उस दिन से धनी हो गई। उसी गांव में एक अन्य लोभी बुढ़िया रहती थी। उसकी भी एक पुत्री थी। उसे सोने की कौवे का रहस्य पता लगा। उसने भी धूप में चावलों को रखकर अपनी पुत्री को चावल को देखने के लिए कहा। उसी तरह से सोने के पंख वाले कौवे ने चावल खाते हुए उसको भी वहीं पर बुला लिया। वह सुबह जाकर वह लड़की कौवे को धिकारते हुए जोर से बोली, अरे नीच कौवे, लो मैं आ गई, तुम मुझे मेरी चावल को मूल्य दो। कौवा बोला, मैं तुम्हारे लिए सीढ़ी उतारता हूँ, तो तुम बताओ कि तुम सोने की बनी सीढ़ी से आओगी या चांदी की या फिर तांबे की? तो फिर बालिका ने कहा, मैं तो सोने की बनी सीढ़ी से ही आऊंगी। किंतु सोने के कौवे ने उसके लिए तांबे की सीढ़ी की दी। सोने के कौवे ने उसे भोजन भी तांबे के बर्तन में ही कराया। लौटने के समय सोने के कौवे ने कमरे के अंदर से तीन संदूक लाकर उसके सामने रखी। लोभ से परिपूर्ण मन वाली लड़की ने उसमें से सबसे बड़ी संदूक ली। घर पर आकर वह लालची लड़की जब उस संदूक को खोलती है तो उसमें वह एक भयंकर काले सांप को देखती है। लालची बालिका को लालच का फल मिल गया। इसके पश्चात उसने लोभ को बिल्कुल त्याग दिया। तो यह बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर था। इससे बहुत सारे सीख मिलते हैं कि हमें कभी भी लालच नहीं करनी चाहिए और दूसरों की हेल्प करनी चाहिए। तो इसी तरह से आप लोग भी दूसरों को हेल्प करें, वीडियो को शेयर करके, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोग को इसी तरह से Animated video के माध्यम से सारे चैप्टर और सारे सब्जेक्ट को अच्छी तरह से पढ़ाए जा रहे हैं। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.